नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल में इंग्लिश वर्ल्ड एंड मोटिवेशन में। आज हम इस वीडियो के ज़रिए आपको इंग्लिश रीड करना सिखाएंगे कि इंग्लिश को रीड कैसे करते हैं और इंग्लिश को ट्रांसलेट कैसे करते हैं, इंग्लिश स्पीकिंग कैसे करते हैं, इंग्लिश अंडरस्टैंड कैसे करते हैं। तो ये बड़ी अच्छी वीडियो इसमें और कुछ ऐसे वर्ड मीनिंग भी मिलेंगे जो आपके लिए बिल्कुल नए होंगे। तो इसको आप पूरी वीडियो को ध्यान से देखिए, काफ़ी ऐसे वर्ड मीनिंग मिलेंगे जो न्यू है। तो न्यू जो वर्ड मीनिंग आते हैं उनको आप अपनी नोटबुक में लिख लीजिए और फिर उनको लर्न करिए, तो आपकी vocabulary बहुत इकट्ठी हो जाए, मतलब बहुत शब्द इकट्ठे हो जाएंगे और आप अच्छी इंग्लिश का जो है नॉलेज ले पाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं इस कहानी को, और बड़ी शिक्षादायक कहानी है ये, अकबर और बीरबल की है, द फ़कीर। तो इस कहानी में उसने एक शिक्षा दी है बीरबल ने अकबर को। क्या शिक्षा दी है चलिए हम स्टार्ट करते हैं। और मैं थोड़ा सा इसका फ़ॉन्ट बढ़ा देता हूँ हल्का सा, बाकी फिर बाद में बढ़ाएंगे, अभी ये पूरी लाइन नहीं आएगी। देखिए टाइटल है इसका द फ़कीर। फ़कीर मैंने क्या होता है, साधु, जो साधु होते हैं साधु को बोलते हैं फ़कीर, ठीक है। Akbar did not allow trespassers on the palace. Trespasser मैंने अत्याचार, जो वहाँ से बार बार गुजरते हैं। On the palace premises, premises मैंने क्षेत्र, जो आसपास का क्षेत्र होता है महल का, तो अकबर लाइक नहीं करता था कि लोग वहाँ से गुजरें। तो ट्रेस पासर्स होता है मतलब जो अत्याचारी लोग, मतलब जो आने जाने वाले लोग होते हैं, बार बार वहाँ से गुजरते हैं। और जो प्रीमाइसिस क्षेत्र, जो क्षेत्र होता है महल का, उसके आसपास का एरिया, तो अकबर लाइक नहीं करता था कि कोई लोग जो वहाँ से गुजरे। दिस वॉज डिफ़िकल्ट, लेकिन यह बड़ा मुश्किल था। As people would come and go, तो दिस वॉज डिफ़िकल्ट, बड़ा मुश्किल था, एज क्योंकि पीपल वुड कम, लोग वहाँ पे आते और चले जाते। तो one day a fakir arrive, one day, one day मैंने एक दिन, आ मैंने एक, फ़कीर मैंने फ़कीर, अराइव मैंने पहुंचा, एक बार एक फ़कीर वहाँ पे पहुंचा, अराइव मैंने पहुंचा। He sat on the parapet, he sat, sat मैंने बैठ गया, ही मैंने वह, सेट मैंने बैठा, ऑन मैंने पर, किस पर बैठा, ऑन मैंने पर, सेट मैंने बैठा, वो बैठा किस पर, ऑन the parapet. Parapet एक दीवार होती है, जैसे दीवार या रेलिंग होती है जो चारों तरफ किसी घर के या महल की होती है, उसको पैरापेट बोलते हैं। उसकी रेलिंग पर वो बैठ गया, ठीक है। तो पैरापेट वॉल, जो पैरापेट दीवार होती है, and began to praying, praying होता है भक्ति करना, और भक्ति करनी उसने शुरू कर दी। The soldier did not disturb him, और सोल्जर्स ने, सिपाहियों ने, सोल्जर मीन सिपाही, सिपाही कौन, सैनिक, इसको बोलते हैं सैनिक। Did not disturb him, disturb मैंने डिस्टर्ब करना, परेशान करना, ठीक है ना, विघ्न डालना, ही मैंने उसको, तो उसको परेशान नहीं किया उन्होंने। They thought he would go away after some time, they thought, they मैंने उन्होंने, थॉट, थॉट मैंने सोचा, उन्होंने सोचा कि he would go, कि वह चला जाएगा, अवे दूर, कि वो दूर चला जाएगा। आफ्टर सम टाइम, आफ्टर मैंने बाद में, समय ने कुछ कुछ समय के बाद वो चला जाएगा। बट इवन आफ्टर आवर, यहाँ तक कि एक घंटे के बाद भी ही वो स्टिल सीटेड, वो वहाँ पे अभी बैठा हुआ था। तो ही वॉज स्टिल सीटेड, वो अब भी वहाँ पे बैठा हुआ था। ही वॉज स्टिल सीटेड, वो अब भी वहाँ पे बैठा हुआ था। तो स्टिल मैंने भी और सीटेड मैंने बैठा, अब भी वहाँ पे बैठा हुआ था। एनोइड, एनोइड मैंने परेशान। अकबर, अकबर परेशान हुआ, अकबर ये देख के परेशान हुआ। अब इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि अब ये और अच्छे तरीके से आ जाए। ये देखिए अब ये बिल्कुल सही हो गया आपके लिए। तो अकबर परेशान हो गया उसको देख के, एनोइड हुआ। अकबर अराइव्ड देयर, अकबर वहाँ पे पहुँचा। होली सर, होली मैंने साधु जी, महात्मा जी, होली सर का मीनिंग है Mahatma ji. This is a palace, ये महल है, पैलेस मीन महल। उसने कहा कि महाराज ये महल है। एंड नॉट, और उसने क्या कहा, नॉट, नॉट एन आश्रम, ये कोई आश्रम या धर्मशाला नहीं है। उसने कहा दिस इज अ पैलेस, ये महल है, ना कोई एंड नॉट एन आश्रम और धर्मशाला, ना कोई आश्रम ना ये धर्मशाला है। You can not sit anywhere, तुम कहीं और नहीं बैठ सकते। यू वांट यानी जहाँ तुम चाहते हो वहाँ नहीं बैठ सकते। एंड स्टार्ट मेडिटेशन, और तुम मेडिटेशन स्टार्ट कर सकते, या जहाँ चाहो तुम वहाँ नहीं बैठ सकते। और मेडिटेशन मैंने भक्ति, और तुम भक्ति करना स्टार्ट नहीं कर सकते। ही सेड, उसने कहा, उसने कहा कि तुम ऐसा नहीं कर सकते कि जहाँ चाहो वहीं बैठ जाओ और भक्ति करना स्टार्ट कर दो। तो द फकीर, उस फकीर ने, द फकीर आस्क्ड, फकीर ने पूछा कि who lived in this place before you, उसने कहा कि who lived in this palace before you, who मैंने कौन, लिव्ड मैंने रहा, कौन रहता था, इन मैंने में, दिस मैंने यह, इन दिस पैलेस, पैलेस मैंने महल, इस महल में कौन रहता था, बिफोर यू, तुमसे पहले, बिफोर मैंने पहले। उसने पूछ लिया फकीर ने कि तुमसे पहले इस महल में कौन रहता था। तो फर्स्ट माई ग्रैंडफादर, उसने क्या कहा, फर्स्ट मैंने पहले, पहले तो मेरे ग्रैंडफादर, ग्रैंडफादर मैंने दादाजी, कि पहले तो मेरे दादाजी रहते थे, देन माय फादर, उसके बाद मेरे फादर रहे, एंड नाउ मी, मी मैंने मैं, और अब, नाउ मैंने अब, और अब मैं रहता हूँ यहाँ पे। अकबर ने ये बात कही कि अब मैं रहता हूँ। तो आफ्टर मी, उसने क्या कहा कि मेरे बाद क्या होगा, मेरे बाद उसने कहा ना आफ्टर मी माई सन, मेरे बेटे, एंड ग्रैंडसन, और मेरे पोते रहेंगे। So people come and go, इसलिए लोग आते रहते हैं और जाते रहते हैं। सो, सो मैंने इसलिए, पीपल, पीपल मैंने लोग, कम आते हैं एंड गो और चले जाते हैं। उसने कहा कि लोग आते रहते हैं और चले जाते रहते हैं। नो वन लिव here, यहाँ पर कोई भी नहीं रहता। फॉर एवर, फॉर एवर मैंने सदा, उसने कहा सदा यहाँ कोई नहीं रहता। तो नो वन लिव, कोई लिव मैंने रहना, उसने कहा कोई नहीं रहता, हेयर यहाँ पर, यहाँ कोई नहीं रहता, और फॉर एवर सदा। Then don't you think that make this an ashram, उसने कहा देन डोंट यू थिंक, तो मत सोचो, थिंक मैंने सोचना, तो उस साधु ने कहा कि मत सोचो कि that make this an ashram, कि यह क्या है, एक आश्रम बन गया है। Then don't think that make this an ashram, तो क्या नहीं सोचते कि दैट मेक दिस आश्रम की एक आश्रम बन गया है ये। तो the world itself is an ashram, तो उसने क्या कहा, द वर्ल्ड संसार जो है ना, इट सेल्फ, इट सेल्फ मैंने अपने आप में क्या है, एक आश्रम है। उसने शिक्षा दे दी उसको कि ये संसार जो है अपने आप में क्या है, एक आश्रम है। तो we stay here for some time and then go away. उसने क्या कहा, वी मैंने हम, स्टे, स्टे मैंने रहते हैं, ठहरते हैं। क्या कहा उसने, वी स्टे here, here मैंने यहाँ, फॉर सम टाइम, फॉर मैंने के लिए, सम मैंने कुछ, हम कुछ समय के लिए यहाँ पर ठहरते हैं, एंड देन गो अवे, और फिर हम चले जाते हैं। अकबर वो स्पीचलेस, अब स्पीचलेस होता है हैरान होना, मतलब अवाक रहना, उसके पास शब्द नहीं थे। अकबर वो स्पीचलेस, स्पीचलेस मैंने अवाक, अवाक बोलते हैं जो आदमी चुप हो जाए, कुछ बोल ना पाए। मीन वाइल, मीन वाइल मैंने के दौरान, और इसके दौरान या उस समय, रियलाइजिंग, रियलाइजिंग मैंने महसूस करना, the emperor had learn this lesson, और इस दौरान रियलाइजिंग किया उसने, द एम्परर, एम्परर मैंने राजा, तो राजा ने रियलाइज किया हैड लर्न हिज लेसन, कि उसने जो है एक शिक्षा प्राप्त की है। तो बीरबल रिमूव्ड, बीरबल ने हटा दिया, रिमूव्ड मैंने हटाया, तो बीरबल ने हटाया, क्या हटाया बीरबल ने, हिज डिस्ग्यूज, डिस्ग्यूज मैंने भेष, अपना जो वो भेष बदल रहा था, अपने भेष को उसने हटा दिया। रिवील, रिवील मैंने उजागर करना, उजागर, उजागर करना या दिखाना, और उसने अपने आप को दिखा दिया, यानी भेष बदलकर जो बीरबल था वो वहाँ पे बैठा हुआ था और फिर उसने अपने आप को दिखा दिया और चेहरा खोल दिया। तो यहाँ से अब वो कौन साधु था, वो बीरबल था, और वो राजा को शिक्षा देना चाहता था। वो जो राजा है, राजा को वो सिर्फ शिक्षा देना चाहता था कि महाराज ऐसा नहीं होता, ये स्थान क्या है, एक आने जाने का एक स्थान है, एक आश्रम की तरह है, इसलिए इसको अपना नहीं समझो। तो कहानी आपको दोस्तों कैसे लगी कमेंट में करके बताना, आपको अच्छी लगी, बुरी लगी, या और कैसे आपने इसको जो है फील किया है। तो हमारे चैनल को अगर अच्छी लगती है तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और इसको शेयर करना। Thank you.